मुरुदाबाद के ठाना मंजोलाच छेत्रे में कल सुबा हुई सिक्योर्टी गाट की हत्या के मामले में पुलिस ने 24 घंटे में खुलासा करतीवे दो आरोपियों को गिरफतार करके उनके पास से एक राइफल भी बरामत की मंजोलाच छेत्रे इस्थित हाईवे 24 गाट की कल सुबा तीन बजे के आसपास अग्याद पदमाशों ने गोली मार कर हत्या कर हड़कब मचा दिया था जिसकी सूसना पर एस एसपी प्रिभाकर चोथरी भी घटना इसकल पर पहुंच गए थे इस मामले में आज मंजोला पुलिस और एसोजी की टीम ने दो आरोपियों को ग सदेश शर्मा ने अपने राइपल से शाकिर की गोली मार कर हत्या कर दी आरोपियों के पहचान शोरूम में लगे सीसी टीवी केमरों से हो गई हो इसमें कल रात को पुलिस को सूचना एंथी थाना मजोला शेत्र में मारूती का शोरूम है अकांसा शोरूम के नाम से वहां पे जो एक गाड कारी रख था उसकी बोली मार कर दख्या कर दी गई है इसमें पुलिस में बहुती सराने कारे करते हुए 24 गंटे के अंजर लगवग इसका अनावरान किया है इसमें दो व्यक्ति सूरेश शर्वा निवासी बिरंपूर ठाना बिलारी और दूसरे उसका काम ने आया है कि लगवग एक साल पहले जून माह में यह जो मृतक था शाकीर और जो सूरेश शर्मा है यह दोनों उसी आकांशा शोरूम में काम करते थे इनके बीच में कनातरी रहती थी वहां को लेकर वहां पे एक बार पुछ पांच-छे लड़कों ने जो मृतक है जो जो सूरेश शर्मा है जो अव्यूद पकड़ा गया है उसके उपर अटैक हुआ था मारपीट वी थी जिसमें मुकदमा दर्ज किया गया था पुलिस के द्वारा उसमें चार्शीट भी लगी थी तो इस जो मृतक है शाकीर इसके उपर सूरेश को हमेशा शाक था कि जिन ल पर मेरे बारे में पूछा और घटना के बाद जिस तरह से इसका रवया था इसको लागा कि जरूर इसके पीछे शाकिर का हाथ रहा है उसके बाद उसके बाद उसने वहां से नौपरी छोड़ दी थी लगबग डेड़ मां पूर्वोई ये पास में पार्थ होगर सी वाप से वहां पर गाड की नौपरी करने लगा तब से ही इसके मन में चल रहा था कि मुझे मेरे साथ जो गटना हुई है इसके पीछे शाकिर का हाथ है इसके लिए मुझे बदला लेना है कल रात को लगबग दो पचास के अराउंड ये अकांजर शोरूम के वहां आया और इसने वहां पर सोते हुए शाकिर को मौगा पाकर अपनी जो इसके पास राइफल थी इससे गोली मार कर हत्या कर दी इसमें वहां के आसपास के जो शोरूम के CCTV पुटेजेज थे और अगल बगल के CCTV पुटेजेज इसमें इसके इसके इडिटिफिकेशन हुई इससे बड़ी पु आया था और वो देखे और तुस्ता में कोई और व्यक्ति था इसके साथ इसमें इधर देखके गया था फिर वहां से अपने शोरूम सीजेव वहां चला गया था और फिर ये वापस अपने एक साती रिषिपाल को लेकर आया पैदल वो दिख रहा है वहां पे जाते हुए तो बरामत की ज़िए जिन सब्सक्राइब कर दो जो इसने फोन आया था वो बता निपाया था उसने अपने पिता से पूछना चाहोगा बर लेकिन वह बात उसके लिए नहीं जब यहां पर आये और इसके पिता को सीधा हॉस्पिटल ले जाया गा तो इस बीज कोई किसी का न दर्ट किया गया था इन्वेस्टीगेशन के दोरान और सीधी टीवी फोटेजेज की मदद से यह लोगों के नाम खुले हैं और इनसे पूछताज में पूरा गठा क्रम का नावराण हुआ है